हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। प्रिय साथियों, आज आपके साथ हम बात करने वाले हैं आपके अपने मंथली love rashifal के विषय में। और ये मंथली love love rashifal जो है ये january 2024 का है और पूर्ण रूप से लगन राशि पर आधारित है, चंद्र राशि पर आधारित नहीं है। और आज की जो चर्चा है ये हमारे जो कन्या लगन राशि के मित्र हैं उनके विषय में है और ग्रहों की स्थिति के आधार पर जो गोचर में जनवरी 2024 में रहने वाली है, हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि आपका जो लव अफेयर है या लव लाइफ है या वैवाहिक जीवन है या नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है या एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स हैं या सिंगल हैं आप कन्या लगन राशि के जातक, या आप कहीं लिव इन रिलेशन में हैं, जो भी हैं, इस तरीके की जो लाइफ है आपकी कन्या लगन राशि के जो जातक हैं, चाहे मेल्स हैं चाहे फीमेल्स हैं, किस प्रकार रहने वाली है या किस प्रकार के प्रभाव आपको देखने में आएंगे अपने इस लव लाइफ में। ग्रहों की स्थिति के आधार पर हम बात करते हैं तो 2024 जनवरी में ग्रहों की स्थिति जो भी रहेगी उसी के आधार पर हम निष्कर्ष निकाल करके आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, जो हमारा आकलन है, जो हमारा एनालिसिस है ग्रहों को लेकर के। तो सबसे पहले चर्चा करेंगे कि जो हमारे मित्र कन्या लगन राशि के सिंगल हैं, तो सिंगल जातकों के लिए बात करेंगे कि उनके ग्रहों की स्थिति क्या कहती है आपके विषय में, कि भाई अगर आप आज की तारीख तक सिंगल हैं, आपके जीवन में कोई आपका मित्र अभी तक नहीं बना है या नहीं बनाया है आपने, तो क्या इस महीने कुछ ऐसी संभावना है क्या, या इस महीने भी अभी मुश्किल है, यह आपसे बात करेंगे। तो साथियों, मैं आपसे कहना चाहूँगा कि देखिए, आप जो सिंगल जातक हैं, अभी ये जो जनवरी का महीना है, पर्टिकुलरली मैं इसी की बात कर रहा हूँ आपसे, ये जो जनवरी का जो महीना है 2024 का जो नव वर्ष का पहला महीना, इसमें आप जो ग्रह इशारा कर रहे हैं, जो ग्रहों की तरफ से इंडिकेशन है, उसको देखते हुए आप मुझे कुछ ज़्यादा गंभीर नहीं लग रहे हैं सिंगल जातक जो हैं कन्या लगन राशि के इस मैटर में, इस मैटर को लेके, यानी कि अपने किसी मित्र को आप पसंद करें या उसके साथ रिलेशनशिप बढ़ाने में आप रुचि लें, इस विषय में आपकी जो सोच होनी चाहिए, मुझे लगता नहीं कि अभी आप कोई बहुत सीरियस हैं या गंभीर हैं या गंभीर होने वाले हैं। बेशक बेशक चाहे आपने किसी को क्यों ना पसंद करके रखा हो मन ही मन, लेकिन अभी आप कुछ इस प्रकार का आपका माइंड सेट लगता है या रहेगा कि आप कोई बहुत ज़्यादा जल्दबाजी या उथल पुथल में या ये नहीं चाहेंगे कि मुझे आज ही सब कुछ हो जाए, अभी हो जाए, हाल फिलहाल में हो जाए, तो बहुत जल्दबाजी में नहीं रहेंगे या हेस्टी स्टेप्स लेने में भी आपकी दिलचस्पी नहीं रहेगी, इंटरेस्टिंग आप इंटरेस्ट नहीं लेंगे, इंटरेस्ट मतलब इंटरेस्टेड नहीं रहेंगे आप ज़्यादा। तो जब आपका लेस इंटरेस्ट होगा इस मैटर को लेके, तो चीज़ें फिर आगे तो चलना थोड़ा असंभव सी बात हो जाती है। अब अगर आप बात करें कि भाई जिसको आप पसंद कर रहे हैं, क्या उसका इंटरेस्ट आप में, उसकी रुचि है क्या आप में? कई बार ऐसा भी होता है कि भाई ज़रूरी नहीं है कि एक ही या दोनों तरफ से ही एक दूसरे को पसंद किया जाए। कई बार ऐसा भी होता है कि एक ज़्यादा पसंद करता है, उसके बाद जब वो अपनी बात रख देता है सामने अपने मित्र के सामने, तो उसके भी दिमाग में चीज़ें आनी शुरू होती हैं, तब वो तब से वो भी शुरुआत कर देता है सोचने विचारने की कि हाँ भाई ये जो मेरे पास प्रपोजल है ये ठीक है, गलत है, क्या है। तो यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ कि मित्र का भी वही हाल है। वो भी कोई आप यदि आपकी किसी के साथ है भी कभी बातचीत होती भी है मान लीजिए, तो वो बहुत फॉर्मल टॉक होती है, कुछ कभी इस प्रकार की टॉक नहीं हुई कि जो आपको एक दूसरे से कुछ ज़्यादा करीब लेकर के आए। और इसकी संभावना इस जनवरी 2024 में भी बहुत ही नेग्लिजिबल है, ना के बराबर है। तो यहाँ पर ये जो आप सिंगल जातक हैं, आपके केस में कन्या लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनसे मैं बात कर रहा हूँ ये कि जनवरी 2024 आपके लिए कोई मुझे बहुत प्रॉमिसिंग नहीं दिखता। और वो प्रॉमिसिंग इसीलिए नहीं दिखता कि जो ग्रह हैं आपके प्लेनेट्स की जो पोजीशन है वो कोई बहुत ज़्यादा सपोर्ट नहीं कर रही है, उसके कारण भी ऐसी स्थिति बनी हुई है और बनी रहेगी जनवरी 2024 में जो सिंगल है। यानी कि अभी आप कोई भी जल्दबाजी में फैसला लेने के मूड में बिल्कुल नहीं रहेंगे, आगे बढ़ने के मूड में नहीं रहेंगे। अभी आपका अभी कुछ दूसरी चीज़ें भी आपके माइंड में ज़्यादा चल रही हैं, जैसे कि अपने करियर को लेकर के भी कुछ चीज़ें हैं या अपनी एजुकेशन को लेकर के हैं। तो ये चीज़ जो है ना अभी जनवरी के महीने में आपके लिए ये सेकेंडरी चीज़ें हैं मित्र को लेकर के या मित्र बनाने के विषय में, या ये अभी बहुत प्रायोरिटी पे नहीं रहेगा आपके लिए, ऐसा कुछ ग्रहों की ओर से संकेत है। अब आगे बात करते हैं कि अगर आप लिव इन रिलेशनशिप में हैं या आपका कहीं अफेयर चल रहा है, लव अफेयर, प्रेम प्रसंग है, तो उसको लेकर के हालात कैसे रहने वाले हैं। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, अगर आप लिव इन रिलेशनशिप में हैं या आपका प्रेम प्रसंग है, जो भी है आपका पहले से एक बना हुआ है आपके और उनके आपके मित्र के बीच में, तो देखिए विवाह का तो योग दूर तक भी नहीं है। अगर आप कोई ऐसी प्लानिंग करके चल रहे हैं कि भाई हम हमें काफ़ी समय हो गया एक साथ रहते हुए, तो हम हमें शादी विवाह के विषय में भी सोच लेना चाहिए, जल्दी कर लेनी चाहिए, इस न्यू ईयर में कर लेनी चाहिए, जनवरी में कर ले कर लेनी चाहिए। तो जनवरी 2024 में तो आप कन्या लगन राशि के जो हमारे जातक हैं, मित्र हैं, उनके लिए विवाह का योग तो नहीं है। अगर आप विवाह करने की प्लानिंग करेंगे भी या उसको इम्प्लीमेंट करना चाहेंगे, उस पर कोई एक्शन लेना चाहेंगे, तो वो भी उसमें भी आपको सक्सेस नहीं मिलेगा, क्योंकि योग ही नहीं है, ग्रहों का सपोर्ट ही नहीं है। जहाँ तक इस बात का प्रश्न है, मैं आपको बता दूं कि 18 जनवरी से थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर सचेत करना चाहूँगा। मित्रता ठीक है, लव अफेयर भी अच्छी बात है। अगर आप लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं तो चलिए कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा मित्रता अगर मित्रता तक ही रखी जाए तो अच्छा रहेगा। बिफोर मैरिज आप कोई लिमिट क्रॉस ना होने पाए, इसका ध्यान रखिएगा। 18 जनवरी ऑनवर्ड्स इसकी संभावना काफ़ी ज़्यादा है। और आगे बात करेंगे कि जो हमारे मैरिड कपल्स हैं कन्या लगन राशि के, उनका कैसा रहेगा। देखिए आपके वैवाहिक जीवन में कुछ ज़्यादा ही उथल पुथल रहने की संभावना बन रही है। हालांकि वैचारिक तौर पे आप काफ़ी परिपक्व हैं और आपके विचार भी बड़े शुद्ध रहेंगे, लेकिन आपका जो पार्टनर है, या तो उसको हेल्थ के इश्यूज़ को लेकर के कुछ आपका माइंड थोड़ा डिस्टर्ब रह सकता है, तो यहाँ पर वैवाहिक सुखों में कमी है जो मैं देख पा रहा हूँ। हालांकि मैं कुछ आप कन्या लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उन्हें कुछ उपाय दूंगा कि उनको अगर आप करते हैं तो निश्चित रूप से आपको उसका लाभ प्राप्त होना है। वीडियो आप देखते रहिए, मैं आपको अंत में ज़रूर उपाय देने जा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर मैं कुछ देख रहा हूँ कन्या लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनके जो प्लेनेट्स की पोजीशन है जनवरी में, वो कुछ नेगेटिविटी की तरफ ज़्यादा इशारा कर रही है, नेगेटिव रिजल्ट्स की तरफ। तो यहाँ पर वैवाहिक जीवन भी थोड़ा प्रभावित होता लगता है। आगे बात करेंगे कि आप विवाहित हैं लेकिन आपका कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी पहले से है, तो इस जनवरी 2024 में स्थिति कैसी रहने वाली है। साथियों, मैं आपसे कहना चाहूँगा कि देखिए, वो भी एक कॉज है आपकी मैरिड लाइफ डिस्टर्ब होने के पीछे। आपका जो संबंध बना हुआ है, ये संबंध को आप बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहे हैं as compare to married life, as compare to your married life. तो आप अगर ऐसा समझ रहे हैं और ऐसा जानते हैं कि भाई मेरी इस रिलेशनशिप की वजह से मेरी मैरिड लाइफ डिस्टर्ब हो रही है, तो आपको फैसला लेना चाहिए, ठीक सही फैसला, कि ताकि कोई आपकी लाइफ में कोई परेशानी ज़्यादा ना बढ़े। या फिर ये होता है कि आपकी जो मैरिड लाइफ है और आप एक्स्ट्रा मैरिटल में भी हैं अफेयर्स में, तो एक ये भी तरीका होता है कि भाई आप अपना जो मैरिड लाइफ है, जो आपका लाइफ पार्टनर है, उसको कॉन्फिडेंस में लें, ले करके और फिर आप, यानी कि एक तरीके से उनका भी कंसेंट कहीं ना कहीं, हालांकि ऐसा पॉसिबल नहीं होता, बहुत रेयर होता है ऐसा, बहुत ही रेयर, ऐसा हो नहीं पाता, लेकिन अगर आप ऐसा कर सकते हैं तो उसके लिए कोशिश करने में कोई बुराई नहीं है। तो अब मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपका जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है उसकी वजह से लाइफ, आपकी जो मैरिड लाइफ है वो काफ़ी डिस्टर्ब हो रही है या हो, होने के उसके चांसेस ज़्यादा हैं जनवरी 2024 में। और जो मैं देख पा रहा हूँ ग्रहों की स्थिति को, उसके आधार पर 18 जनवरी के बाद आप अपनी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स में कुछ ज़्यादा ही और आगे बढ़ने की मुझे संभावना लगती है कि और आगे निकल जाएंगे और कुछ लिमिट भी क्रॉस कर सकते हैं आप उस रिलेशनशिप में, कुछ इतना ज़्यादा आगे निकलने की भी बात मेरे को समझ में आ रही है ग्रहों के आधार पर। लेकिन कोशिश ये करिएगा कि जहाँ तक हो सके जो भी चीज़ होती है, कोई भी काम हो, अच्छा हो बुरा हो कैसा भी हो, वो एक अगर एक दायरे में हो, एक उसकी हर चीज़ की एक लिमिटेशन हो, होती है, अगर वो लिमिट में हो काम तो उसका भी आनंद लिया जा सकता है, बखूबी आनंद लिया जा सकता है सीमित दायरे में। कहने का मतलब अपनी लाइफ को जितना बैलेंस करके चलेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा और बेहतर रहेगा। वरना क्या होता है ऐसी लाइफ में, चलिए आप आगे बढ़ जाएंगे, आप उसमें प्रोग्रेस भी करेंगे, उसको एंजॉय भी कर लेंगे, लेकिन दूसरा साइड जो है वो तो आपका डिस्टर्ब हो गया। तो बैलेंस का मतलब यही होता है कि भाई चीज़ें जो हैं, मैं जो कहना चाहता हूँ आप बहुत अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि बैलेंस करके चलें लाइफ में तो आपके लिए परेशानियाँ भी कम रहेंगी।
साथियों, अब आगे बात करते हैं जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है। प्रिय साथियों, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में जो हमारे कन्या लगन राशि के मित्र हैं, उनसे भी मैं कहना चाहूँगा कि यहाँ जो मैं देख पा रहा हूँ अभी एक तो उलझनें बहुत ज़्यादा हैं इस जनवरी 2024 में आपके लिए, और दूसरी चीज़ क्या है कि सिचुएशन कुछ ऐसी बनी हुई है, बनेगी इस जनवरी में कि एक तो आप काफ़ी अपने आप में कंफ्यूज रहेंगे। आप ये ही समझने में आपको दिक्कत पैदा होगी, परेशानी होगी, आप यही नहीं फैसला कर पाएंगे कि आखिर जिसके साथ रह कर के आप रिलेशन में थे और अब नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में पहुंच गए हैं, आपके लिए यही समझना थोड़ा मुश्किल रहेगा कि भाई आखिर आप अपने बारे में तो चलिए जो भी है सोच रहे हैं, समझ रहे हैं उनको लेकर के, वो तो ठीक है, लेकिन वो क्या आपको लेकर के सोच रहे हैं या उनके विषय, उनके माइंड में आपको लेकर के क्या चल रहा है, इस बात को लेकर के भी आप काफ़ी कंफ्यूज रहेंगे। और आप ही नहीं रहेंगे, वो आपका मित्र भी ऐसे ही कंफ्यूज रहेगा, वो भी इसी तरह से कंफ्यूज रहेगा। कभी आपके बारे में उसके माइंड में पॉजिटिव थिंकिंग आएंगी, कभी निगेटिव थिंकिंग आएंगी। ये इस तरीके का ये पूरा महीना इस चीज़ में निकलता हुआ दिख रहा है। कोई भी ऐसी मुझे इस जनवरी 2024 में आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में जो लोग चल रहे हैं, कन्या लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं, एक भी मुझे कहीं से कोई ऐसा नज़र नहीं आ रहा, कोई ऐसा कि जहाँ से कुछ ऐसा सिलसिला शुरू हो कि एक शुरुआत तो हो कि चलो भाई एक स्टेप तो हुआ, आगे बढ़े। तो यहाँ पर अभी दिक्कत और समस्याएं मुझे दिख रही हैं आपके लाइफ में, और ये जो है अभी एग्जिस्ट कर रही हैं और कर, करेंगी जनवरी में। तो मैं आपको उपाय कुछ देने जा रहा हूँ, आप उन उपायों पर ध्यान दीजिए। उन उपायों को अगर आप करेंगे तो निश्चित रूप से आपको जो मैंने अभी जिन रिजल्ट्स की बात आपके साथ की है, चाहे वो किसी भी पॉइंट को लेकर की हो, सिंगल से लेकर के और नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन तक, सभी में ही कुछ ना कुछ समस्याएं हैं, तो ग्रहों का पूरा सपोर्ट ना मिलने के कारण। और मैं एक बात ये भी बत, मुझे बहुत अच्छी लग रही है बताने के, बताते हुए कि उपायों को लेकर के जो मैं कह रहा हूँ कि उपाय आप करें, उपाय आप बहुत आसानी से करेंगे। तो सबसे पहला उपाय तो आप एक काम कीजिए, हनुमान जी की पूजा जरूर कीजिए, नियमित रूप से, नियमित रूप से कीजिए। जितना हनुमान जी की पूजा करेंगे, हनुमान जी को प्रसन्न करेंगे, उतना ही हनुमान जी की कृपा तो आपको मिलेगी ही, साथ में जो ये समस्याएं हैं कन्या लगन राशि के जीवन में जातकों के लव लाइफ से रिलेटेड, ये दूर होंगी जल्दी से जल्दी। अब कैसे पूजा करनी है, आप हनुमान स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं, और वहीं पर बैठ कर के सुंदरकांड का पाठ करें, हनुमान जी की जो प्रतिमा है उसके सामने सुंदरकांड का पाठ पहले करें, उसके बाद फिर हनुमान स्तोत्र का पाठ करें और भगवान रामचंद्र जी की आरती करें, हनुमान जी की आरती करें, ये करें। ये तो नियमित रूप से करना है आपको ये काम। दूसरा कार्य जो आपको करना है कि आपकी मैरिड लाइफ भी जो है वो सही हो, उसमें भी समस्याएं ना रहें, तो उसके लिए आपको करना है दुर्गा सप्तश्लोकी का पाठ। दुर्गा सप्तश्लोकी का पाठ आप नियमित रूप से करें। सात श्लोक होते हैं माता के, उनका आप नियमित रूप से उच्चारण करें, जाप करें उन श्लोकों का पूरी श्रद्धा के साथ। और गुरुवार के दिन, बृहस्पतिवार के दिन केले के वृक्ष की पूजा करें। और केले अगर आप गरीब बच्चों में बांट सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। बृहस्पतिवार के दिन बस इतना काम करें, देखिए आपकी समस्याएं काफ़ी हद तक सॉल्व होंगी। कोई ना कोई रास्ता आराम से और जल्दी निकल जाएगा अगर आप ये करते। आज से ही कर दीजिए, जब से मेरा आप वीडियो देख रहे हैं ये काम पूजा का, उपायों का आज से ही स्टार्ट कर दीजिए, आरंभ कर दीजिए, तो उसके रिजल्ट्स भी आपके सामने ऐसे ही आएंगे उत्तम। तो मेरे प्रिय साथियों, ये था आप कन्या लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनका मंथली love rashifal जनवरी 2024 का। आपको पसंद आया है ये वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में आप इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इस जानकारी का लाभ ले सकें अच्छे ढंग से। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे बनेंगे एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर, वो समय रहते विद नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाएँ, तो उसके लिए आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। जी तो साथियों, इसी के साथ अब हम अपनी इस चर्चा के उपरांत अपने कार्यक्रम का समापन करना चाहेंगे और अपनी वाणी को देना चाहेंगे विराम और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से भी लेनी चाहेंगे इजाज़त। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।